नमस्कार दोस्तों, ऑल Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। यहां पर हम पढ़ने जा रहे हैं इतिहास के प्रश्न जो बार-बार रिपीट हुए हैं। वन लाइनर के फॉर्मेट में आपका रिवीजन कराएंगे, आपको याद कराएंगे ये प्रश्न। बहुत सारे प्रश्न इसमें से आपको याद भी होंगे। चलो तो स्टार्ट करते हैं, रिवीजन करिए, अच्छे से सुनिए, ध्यान से पढ़िएगा, है ना। इतिहास के आरंभिक काल को क्या कहा जाता था? तो पुरा पाषाण काल। किस काल में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए थे? तो पुरा पाषाण काल में। कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध है? तो सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे स्थित था? मोहनजोदाड़ो। <clears throat> Mohenjodaro का स्थानीय नाम क्या था? मृतकों का टीला कहा जाता था। विशाल स्नानागार कहां मिला था? मोहनजोदाड़ो से। माता की पूजा संबंधित थी तो सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। लोथल नामक स्थान पर किस सभ्यता का जहाजी मालघाट था? सिंधु घाटी सभ्यता का। सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा किसके लिए प्रसिद्ध था? मिट्टी के पात्र के लिए। वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था? तो दूध और इनके बने उत्पाद। वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया? तांबे का। किन तीन वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा जाता है? तो ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। आर्य आर्य पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल क्यों रहे? क्योंकि उन्होंने घोड़े द्वारा चलाए गए रथों का प्रयोग करना स्टार्ट कर दिया था। ऋग्वैदिक आर्य पशुचारी लोग थे। इस तथ्य का, यह तथ्य किससे पुष्ट होता है? तो ऋग्वेद में गायों के अनेक संदर्भ हैं। अधिकांश युद्ध गायों के लिए लड़े जाते थे। पुरोहितों को दिए जाने वाले उपहार प्रायः में प्रायः गायें होती थी, ना कि जमीन। इसलिए पशुचारी लोग थे आर्य लोग। आर्यन जनजाति की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? तो सप्त सिंधु। राजाभिषेक समारोह का विवरण किसमें जो है किया गया है? तो ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया है। प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है आपका ऋग्वेद से। किस विदुषी ने वाद विवाद में अजय ज्ञातवल्यव को चुनौती दी थी? तो ज्ञातवल्यव को चुनौती देने दी थी आपकी गार्गी ने। गौतम बुद्ध का जन्मस्थान किसके द्वारा अंकित किया गया है? तो अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ के द्वारा। प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? राजगृह में सबसे पहले हुई थी। बौद्ध का, बुद्ध का अर्थ क्या है? ज्ञान प्राप्ति। बुद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों में अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा था, तो स्त्रियों को और शूद्र को। बुद्ध धर्म किन मतों पर विश्वास करता है? तो दुनिया दुखों से भरी है, यदि इच्छा पर काबू पा लिया जाए तो निर्वाण मिल जाएगा। लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण ही होते हैं। <clears throat> प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई है? तो पाली भाषा में की गई है, पाली पाठ में। भारत में सबसे बाद में उत्पन्न होने वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ कौन सा है? तो वाम सात पाक सिनी। बुद्ध को प्रबोध कहाँ से मिला था? तो बोध गया में मिला था। इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? बौद्ध धर्म है। महावीर कौन थे? तो चौबीसवें तीर्थकर थे महावीर जी। जैन धर्म का पहली तीर्थकर किसे माना गया है? तो सबसे पहला तीर्थकर ऋषभ देव जी को माना गया है। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? अंग कहा जाता है। दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र कौन सा है? तो श्रवण बेलगोला है। भारत में सबसे पुराना लोहा युग जुड़ा हुआ है तो चित्रित धूसर मृत भांडों के साथ जुड़ा हुआ है ये। मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? तो बिंबिसार था। प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? संस्कृत में लिखा जाता था। अलेक्जेंडर सिकंदर और पोरस की लड़ाई कहाँ लड़ी गई थी? तो झेलम नदी के तट पर। यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम क्या है? तो मूसा साहिब धार्मिक पाठ है यहूदियों का। महाभाष्य लिखा था, पतंजलि द्वारा लिखा गया था। यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य ने निकाला था। <clears throat> चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र कौन था? बिंदुसार था। बिंदुसार के समय अशांति कहाँ थी? तक्षशिला में अशांति थी। अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया था? कलिंग युद्ध के बाद। देवनामप्रिय के नाम से कौन विख्यात है? अशोक विख्यात है। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? तो मेगास्थनीज था। इंडिका किसने लिखी? मेगास्थनीज के द्वारा लिखी गई है। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य किस विद्या केंद्र से संबंधित था? तक्षशिला से। अर्थशास्त्र के लेखक किसके समकालिक थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के समकालिक थे। अशोक के शिलालेख किस लिपि में खुदे हुए हैं? तो ब्राह्मी लिपि में खुदे हुए हैं। किस प्रसिद्ध शासक को शिलालेखों का जनक कहा जाता है? तो अशोक को शिलालेखों का जनक कहा जाता है। मौर्य वंश के शासन के दौरान स्थानिक कौन था? तो जिला प्रशासक था। मिलिंद पन्हो क्या है? तो ये एक बौद्ध पाठ है। कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। तो कनिष्क कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा थे। शक संवत किसने शुरू किया और कब? तो कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी में शुरू किया था। कला की गांधार शैली किसके शासनकाल में पनपी थी? कनिष्क के शासनकाल में। राजा खारवेल किस चेदी वंश के महानतम शासक थे? तो ये कलिंग वंश के थे। सातवाहन का सबसे बड़ा शासक कौन था? तो गौतमी पुत्र सातकर्णी। महरौली में जंग रहित लोह स्तंभ का जो है स्थापित किसने किया था? तो ये गुप्त वंशों ने स्थापित किया था।
चंद्रगुप्त द्वितीय और किस नाम से जाने जाते हैं? तो इनको विक्रमादित्य कहा जाता है। हरिषेण किस राजा का, के राजा कवि हैं? तो ये समुद्रगुप्त के राजकवि हैं। रोमन साम्राज्य के साथ भारत का व्यापार रोम पर किसके द्वारा आक्रमण के साथ समाप्त हो गया? हूणों के द्वारा आक्रमण के साथ समाप्त हो गया। बुद्ध काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए? सोने के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए। अपनी विजयों के कारण किसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है? समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है। इलाहाबाद स्तंभ के शिलालेख में किसकी उपलब्धियां वर्णित हैं? समुद्रगुप्त की उपलब्धियां वर्णित हैं। फाह्यान किसके शासनकाल के दौरान भारत आया? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान भारत आया। मेघदूत का लेखक कौन है? कालिदास मेघदूत के लेखक हैं। <clears throat> प्राचीन भारत के विख्यात चिकित्सक धन्वंतरी ने अपना परामर्श किसके दरबार में दिया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में। किसके शासनकाल के दौरान अजंता की गुफाएं निर्मित की गई? गुप्त शासनकाल के दौरान। संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र क्या था? अरिकमेडु था। चोल राजा राजेंद्र ने कौन सी पदवी धारण की थी? तो पंडित चोल, मुड़ीकोंडा और गंगेकोट की उपाधि धारण की थी। किस चोल राजा ने लंका को पहले जीता था? तो राजराज प्रथम ने लंका को जीता था। उत्तर मेरुर शिलालेख से किसके प्रशासन से संबंधित जानकारी मिलती है? तो चोल के बारे में जानकारी मिलती है। चोल राजाओं का शासन कहाँ था? तो तमिलनाडु पर था चोल राजाओं का शासन। राष्ट्रकूटों की प्रारंभिक राजधानी कौन सी थी? एलोरा राष्ट्रकूटों की प्रारंभिक राजधानी थी। एलोरा की प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने कराया था। राष्ट्रकूट के राजा अमोघ वर्ष ने कौन सी पुस्तक लिखी है? तो कवि राजमार्ग नामक पुस्तक लिखी है। राष्ट्रकूटों का सर्वाधिक चिरस्थायी योगदान था तो कन्नड़ काव्य के तीन कवि थे, पंपा, पोन्ना और राणा तथा कैलाश मंदिर, ये राष्ट्रकूटों के समय का था। किस राजवंश के दौरान महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण किया गया था? तो पल्लव वंशों ने महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण कराया। रवि कीर्ति जो एक जैन थे, उन्होंने ऐहोल प्रशस्ति की रचना की थी। किसके संरक्षण प्राप्त था उनको? तो पुलकेशन द्वितीय का संरक्षण प्राप्त था रवि कीर्ति जी को। प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है? ये राजस्थान में स्थित है दिलवाड़ा मंदिर। पुस्तक कथा सरित सागर किसने लिखी है? तो सोमदेव ने कथा सरित सागर नामक पुस्तक लिखी है। हर्षचरित्र के लेखक कौन है? बाणभट्ट ने हर्षचरित्र लिखी है। खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने कराया? चंदेल के राजपूतों ने कराया है। किस प्रतिहार राजा ने प्रमाण की उपाधि ली थी? तो प्रमाण की उपाधि मिहिर भोज ने ली थी। प्रतिहार वंश का महानतम राजा कौन था? तो मिहिर भोज था। उस चीनी यात्री का नाम क्या था जो हर्षवर्धन के दरबार में आया था? तो हेन सांग आया था।
प्रिंस प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स नाम किसे प्रदान किया गया है? तो हेन स्वांग को प्रदान किया गया है। हर्षवर्धन का समकालिक दक्षिणी भारतीय शासक कौन था? तो पुलकेशिन द्वितीय था। संस्कृत नाटक नागानंद की रचना किस शासक द्वारा की गई थी? हर्षवर्धन के द्वारा की गई थी। भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? बिहार राज्य में स्थित है। नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट करने वाला मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो मोहम्मद बिन बख्तियार था। सांची का महानतम स्तूप कहाँ स्तूप कहाँ पर है? यह आपका मध्य प्रदेश में है। गीत गोविंद के रचयिता कौन है? जयदेव गीत गोविंद के रचयिता हैं। दिद्दा नाम की रानी ने भारत के किस भाग पर 1980 से 1003 तक शासन किया था? तो दिद्दा नाम की रानी थी, इन्होंने कश्मीर में शासन किया था। सिंध पर विजय प्राप्त करने वाले अरब सेना के सेनापति का नाम बताइए। तो मोहम्मद बिन कासिम ने विजय प्राप्त की थी सिंध पर। तराइन की दूसरी लड़ाई में पृथ्वीराज को किसने पराजित किया? तो मोहम्मद गौरी ने पराजित किया। किस लड़ाई में मोहम्मद गौरी के लिए दिल्ली क्षेत्र खोल दिया गया था? तो तराइन की दूसरी लड़ाई में। दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान के प्रधानमंत्री थे? तो ये नसरुद्दीन के प्रधानमंत्री थे। दिल्ली सल्तनत का उद्धारक कौन था? इल्तुतमिश था। चंगेज खान ने जलालुद्दीन का पीछा करते हुए किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? तो इल्तुतमिश का पीछा कर, के शासनकाल में। प्रसिद्ध फारसी त्योहार नौरोज का प्रवर्तन किसने किया था? तो बलबन ने नौरोज का प्रवर्तन किया था। रजिया सुल्तान किसकी बेटी थी? तो ये अल्तमस या इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान। वे दो वंशज कौन थे जिन्होंने खिलजी शासकों से तत्काल पहले और बाद में शासन किया? तो तत्काल पहले सैयद और तत्काल बाद लोधी वंश। स्वयं को दूसरा सिकंदर, सिकंदरे सानी कहलाने वाला शासक सुल्तान कौन था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने स्वयं को सिकंदरे सानी कहा था। दक्षिण विजय करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसको सौंपा था? तो मलिक काफूर को कहा था दक्षिण विजय करने के लिए। वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। वर्तमान दौलताबाद जहां मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से राजधानी को स्थानांतरित किया था, किसके समीप स्थित है? औरंगाबाद के समीप स्थित है दौलताबाद। मनियरों का राजकुमार किसे कहा जाता था? तो मोहम्मद बिन तुगलक को कहा जाता था। इब्ने बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया था। दिए गए दिल्ली के सुल्तानों के वंशों को कालानुक्रम अनुसार जमाइए। तो सबसे पहले गुलाम वंश, फिर खिलजी वंश, फिर तुगलक वंश, उसके बाद सैयद वंश। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोधी लोधी वंश का संस्थापक था।
दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? तो लोधी वंश सबसे आखिरी वंश था दिल्ली सल्तनत का। सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय होता है? तो सूफियों के गुरु को पीर कहा जाता है। सूफी आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? तो सिलसिला कहा जाता है आदेशों को सूफी। भक्ति प्रचारक शंकर देव ने निम्न प्रादेशिक भाषाओं में से किसका उपयोग करके लोकप्रिय, उसे लोकप्रिय बनाया था? तो असमिया को लोकप्रिय बनाया था। एनालेट्स पवित्र ग्रंथ है तो ये कन्फ्यूशवाद या कंफ्यूजन धर्म का प्रमुख ग्रंथ है। विजयनगर राज की स्थापना किसने की? संगम वंश ने की थी। गोवा के महत्वपूर्ण किले को बहमनियों से छीनने वाला प्रथम विजयनगर शासक कौन था? तो हरिहर कृष्णदेव राय किस राजवंश के शासक थे? तो ये विजयनगर के शासक थे। तेलुगु कृति अमुग्ध माल्यत का लेखक कौन था? तो कृष्णदेव राय ने अमुग्ध माल्यत लिखी थी। अमुग्ध माल्यत किसका कार्य है? तो ये कृष्णदेव राय का कार्य है। गोल गुंबज कहाँ स्थित है? तो गोल गुंबज आपका बीजापुर में स्थित है। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ किसने बनवाया था? तो राणा कुंभा ने चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ बनवाया था। बाबर ने भारत पर किस वर्ष ईस्वी में आक्रमण किया था? तो 1526 ईस्वी में आक्रमण किया था। भारत का प्रथम मुगल बादशाह कौन था? बाबर भारत का प्रथम मुगल बादशाह था। पानीपत की प्रथम लड़ाई किन दो सेनाओं के बीच लड़ी गई थी? तो बाबर तथा लोधी साम्राज्य के बीच में। दिल्ली में मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के परिणाम स्वरूप पड़ी थी? तो पानीपत की पहली लड़ाई के स्वरूप। भारत में सबसे पहले तोपखाने का प्रयोग किसने किया? बाबर के द्वारा किया गया। बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? आगरा में हुई थी। 1540 ईस्वी में किस युद्ध के पश्चात हुमायूं को हिंदुस्तान से बाहर निकाल दिया गया था? तो कन्नौज के युद्ध के बाद। कन्नौज का युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? तो 1540 ईस्वी में। हुमायूं का मकबरा के वास्तुकार कौन थे? तो मिरक मिर्जा घियात। अकबर डैश वर्ष की उम्र में सम्राट बना, तेरह वर्ष की उम्र में सम्राट बना। पानीपत की दूसरी लड़ाई किन दो सेनाओं के बीच लड़ी गई थी? तो अकबर और हेमू के बीच में लड़ी गई थी। रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? तो बदायूनी ने किया था फारसी में रामायण का अनुवाद। आईने अकबरी पुस्तक का लेखक कौन है? अबुल फजल हैं। वह प्रसिद्ध जैन विद्वान कौन था जिसका अकबर बहुत सम्मान करता था? हरि विजय का। हल्दी घाटी की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई थी? अकबर और राणा प्रताप के बीच में लड़ी गई थी। बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। प्रयागनगर को इलाहाबाद, अल्लाह का नगर किसने नाम दिया था? अकबर ने नाम दिया था। अकबर का अभिरक्षक कौन था? बैरम खान था। टोडरमल किस मुगल शासक के प्रसिद्ध राज जो है राजस्व मंत्री थे? तो अकबर के राजस्व मंत्री थे। दीन इलाही का नया धर्म किसने, किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। अकबर के किस दरबारी ने दीन इलाही स्वीकार किया था? तो बीरबल ने दीन इलाही स्वीकार किया था। जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? अकबर था। किसके शासनकाल में तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी? अकबर के शासनकाल में।
जहांगीर का अर्थ क्या था? तो जहांगीर का अर्थ है आपका विश्व विजेता। इंग्लैंड के तत्कालिक राजा जेम्स द्वारा जहांगीर के शाही दरबार में राजदूत के रूप में किसको भेजा गया था? तो जॉन हॉकिंस को भेजा गया था। राजकुमार खुर्रम आगे चलकर क्या कहलाए? तो ये शाहजहां कहलाए। शाहजहां का प्रसिद्ध तख्त ताउस सत्रह ईस्वी में कौन ले गया था? तो फारसी आक्रमण ना, आक्रमक नादिर शाह ले गया था। मोती मस्जिद किस नगर में स्थित है? तो ये आगरा में स्थित है मोती मस्जिद। और ये राज का आखिरी क्वेश्चन, मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया, उनका नाम क्या था? औरंगज़ेब ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगा दिया। दोस्तों ये होगा आपकी सुपर फास्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, पहली बार आए हैं तो। और आगे भी आपको इतिहास, पॉलिटी जिस विषय पे वीडियो चाहिए जरूर कमेंट करिए, कौन सा विषय आप पढ़ना चाहते हैं हमें कमेंट करके बताइए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।